मैनुफैक्चुरिंग के दम पर GDP ग्रोथ ने फॉल स्पीड पकड़ ली है 2015-16 में भारत की GDP ग्रोथ 7.2% से बढ़कर 7.6% हो गई है वहीं जनवरी मार्च तिमाही में GDP ग्रोथ 7.3% से बढ़कर 7.9% हो गई है 2015-16 में मैनुफैक्चुरिंग का शानदार प्रदशन रहा है मैनुफैक्चुरिंग ग्रोथ 5.5% से बढ़कर 9.3% तक पहुच गई है इस दौरान फार्म ग्रोथ माइनस 0.2% से बढ़कर 1.2% हो गई है अपरेल में कोर सेक्टर ग्रोथ 8.5% रही है यानि लगातार पांचवा महीना है जब कोर सेक्टर ग्रोथ पॉजिटिव रही है कोर सेक्टर इंडेक्स में कोईला, कुरूड ओयल, नैट्रल गैस, रिफाइनरी प्रोड़क्ट, फर्टिलाइजर, स्टील, सिमिन और बिजली शामिल है कोर सेक्टर का IIP में 38% का वेटेज है अप्रेल में कोर सेक्टर ग्रोथ में रिफाइनरी और इलेक्रिसिटी कास सबसे ज़ादा योगदान रहा है मेरा देश, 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 म झाल